नमस्कार, balo ki samasya और वात। जी हाँ, अब से हम बात करेंगे बालों की जो समस्या होती है उसके बारे में। हम सभी जानते हैं कि जो केश, हेयर या बाल होते हैं वो एज अ हमारे शरीर को कॉस्मेटिक, सुंदरता ये दिखाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और जब भी, भी बाल झड़ने लग जाते हैं तो हम बहुत सारे मजाक करते हैं कि गंजे की खोपड़ी, उजड़ा चमन, ऐसे करके बहुत सारा मजाक भी उड़ाया जाता है। और जब भी बाल झड़ने लगते हैं तो सबसे पहले टेंशन आता है कि करें क्या। मॉडर्न में कुछ गिनी चुनी औषधियाँ हैं वो कई बार हम लगा लेते हैं पर आराम मिलता नहीं। तो अब से हम बात करेंगे आयुर्वेद में जो रोगों का कारण बोला है कि वात, पित्त, कफ जो सात धातुएं हैं या अलग-अलग रोगों में जैसे कि पेट की बीमारी होने पर बाल झड़ने की तकलीफ होती है, अति चिंता होने पे बाल झड़ने की तकलीफ होती है, प्रेगनेंसी के बाद बाल झड़ने की तकलीफ होती है, या फिर महिलाओं को पीरियड बंद हो जाने के बाद बालों की समस्या होती है, कई सिर के जो डैंड्रफ जैसी बीमारियां हैं, सेबोरिक डर्मेटाइटिस जैसी जो बीमारियां हैं, तो ऐसी बहुत सारी बीमारियां हैं जिसमें बाल झड़ना या बाल को के रोग हमें देखने मिलते हैं। तो उसी लेक्चर सीरीज़ में आज हम सबसे पहले चालू कर रहे हैं वात के बारे में। वात अपना फेवरेट टॉपिक, हम सभी जानते हैं कि वात के ऊपर बहुत सारे वीडियोस mishraveda इस यूट्यूब चैनल पे मैंने डाल के रखे हैं। प्राण, उदान, व्यान, समान, अपान, ऐसे कई सारे उसके टाइप भी बताए हैं। आज हम बात करेंगे वात और बाल का क्या कनेक्शन है उसके बारे में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में, और आज हम बात कर रहे हैं वात और बालों की समस्या के बारे में। सबसे पहले वात का जो गुण है, वात क्या है, तत्र रूक्ष लघु शीत खर सूक्ष्म चल, ऐसे करके वात के बारे में बोला है कि वात रूक्ष है, ड्राई है। तो आप में से ऐसे लोग जिनके बाल ड्राई हैं, रूखे बाल जिसको बोलते हैं ना, रूखे सूखे बाल, इस तरह के बाल है, बाल हमेशा ड्राई रहते हैं। स्प्लिट्स हेयर जिस बीमारी में हम बोलते हैं कि बाल दो मुँहे तीन मुँहे बाल हो गए, बाल बहुत रूखे हो गए हैं, बाल बहुत पतले हो गए हैं, इस तरह की आपको जब भी, भी तकलीफ देखने मिलेगी, इसका मतलब है कि आपके शरीर में वात बढ़ गया है। क्यों वात बढ़ गया है या बाल रूखे सूखे क्यों हो जाते हैं? क्योंकि वात बाय नेचर क्या है, वात बनता कैसे है? तो हम सभी जानते हैं कि पूरा ब्रह्मांड या हमारा शरीर पांच महाभूत से बना है, आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी, ठीक, ये पांच चीजें। अब इसमें से जो आकाश और वायु है, ये दो चीजें कंबाइंड होंगी तो ये क्या है, ये वात है, ठीक है। वात और अस्थि जो धातु होती है, हमारे शरीर में सात धातुएं होती हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र। इसमें से जो अस्थि धातु है, जिसको हम बोन्स या हड्डियां भी बोलते हैं, वो धातु का काम है शरीर में धारण करना। धारण मतलब पकड़ के रखना कोई भी चीज को। अब जब भी, भी ये वात बढ़ेगा तो ये वात और अस्थि धातु एक दूसरे के अपोजिट हैं। मतलब क्या हुआ, जब जब आपके शरीर में वायु बढ़ेगा तब तब आपकी अस्थि धातु जो हड्डियां हैं वो वीक होंगी, कमज़ोर होंगी, ठीक। और जब जब अस्थि धातु अच्छी रहेगी तब तब वायु आपके शरीर में कंट्रोल रहेगी। इतना समझ में आया कि जो आप कर्ली हेयर या बाल बहुत पतले हो जाते हैं, स्प्लिट हेयर हो जाते हैं, बालों की डेंसिटी कम हो जाती है, बालों में ड्राइनेस आ जाता है, वो सब टॉपिक के ऊपर हम बात कर रहे हैं। तो हमने क्या जाना कि वायु और अस्थि धातु का एक दूसरे का अपोजिट कनेक्शन है, ठीक। अब आपके बाल हैं क्या? तो आयुर्वेदिक शब्दों में जो आप आयुर्वेद, अगर शुद्ध आयुर्वेद की बात करेंगे तो उसमें जो बाल है वो अस्थि धातु का बाय प्रोडक्ट है। कई लोग बोलते हैं उप धातु है, कोई लोग बोलते हैं कि उसका मल है, बट बालों का जो मैक्सिमम रिलेशन आपको देखने मिलेगा वो अस्थि और मज्जा, ये दो धातु से कई बार बहुत ज़्यादा देखने मिलेगा। तो जब जब आपकी अस्थि धातु वीक होगी तब तब आपके बाल कमज़ोर होंगे, बाल बहुत ज़्यादा ड्राई होंगे, इस तरह की आपको तकलीफ होगी। मतलब हड्डियां कमज़ोर हुई, बाल की बीमारियां होने लग जाएगी। इतना समझ में आया? हड्डियां कमज़ोर क्यों होती है? तो जब जब आपके शरीर में वायु बढ़ेगा तब तब आपके शरीर में हड्डियां कमज़ोर होगी। तो आप में से ऐसे लोग जो वात प्रकृति के हैं, मतलब बाय नेचर ही वात वाले हैं, चंचल हैं, एक जगह शांत नहीं बैठते, जल्दी जल्दी खाना, जल्दी जल्दी बोलना, जल्दी जल्दी चलना, हर चीज़ में हड़बड़ी करते रहना, कुछ ना कुछ जिनको हड़बड़ी रहती है, जो शांत नहीं रहते, शरीर दुबला पतला कमज़ोर है, जॉइंट्स है उनमें से खट खट करके ऐसे साउंड आते रहते हैं, इस तरह की वात की प्रकृति है कि मतलब कितना भी पाँच किलो भी अगर आपने च्यवनप्राश खा लिया तो आपका वेट गेन नहीं होता है, मुश्किल से दो तीन किलो वेट गेन होता है, दुबला पतला और रूखा सा शरीर है, ठीक। तो अगर आप बाय नेचर वात प्रकृति के हैं तो आप देखोगे कि आपके बाल जन्म से ही ड्राई होंगे या कम होंगे और रूखे सूखे बाल होंगे। एक तो प्रकृति कि भाई पैदा ही हुए हैं उस तरह के बाल लेके, तब ये तकलीफ होती है। दूसरा, अब आप देखोगे जब जब आपके शरीर में वायु बढ़ जाएगी किसी भी कारण से, अब वायु क्यों बढ़ सकती है? तो ऐसे लोग जो ट्रैवल बहुत ज़्यादा करते हैं, ऐसे लोग जो रात में जागने का काम करते हैं, ऐसे लोग जो स्ट्रेस बहुत लेते हैं, महिलाओं में खास करके आप देखो जब पीरियड्स आने का टाइम होता है तब बाल झड़ना बहुत ज़्यादा चालू हो जाता है, या मेनोपॉज के बाद मतलब 40 से 50 के बीच में जब भी आपके पीरियड्स जो आपको मासिक स्राव आता है या मराठी में जिसे पाली बोलते हैं, वो पाली आना बंद हो जाता है, मासिक धर्म बंद हो जाता है, तब आप देखो कि आपके बाल अचानक से बहुत ज़्यादा झड़ना चालू हो जाते हैं। क्यों? वात प्रकोप के कारण। तो ऐसे लोग जिनके खाने पीने का टाइम फिक्स नहीं है, उपवास बहुत करते हैं, व्यायाम बहुत करते हैं, ऐसे मॉडल्स या फिर ऐसे जो एक्ट्रेस हैं या स्पोर्ट्स पर्सन है जो बहुत ज़्यादा एक्टिविटी करते हैं, ठीक, तो किसी भी कारण से अगर आपके शरीर में वायु बढ़ेगा तब आपके बाल ड्राई हो जाएंगे, स्प्लिट्स हो जाएंगे, रूखे सूखे कमज़ोर जो बाल बोलते हैं तब हो जाएंगे। ठीक है, तो दो कारण, या तो आपकी प्रकृति वैसी है उसके कारण आपके बाल ऐसे कमज़ोर होंगे, और दूसरा कारण कि आपको वायु रिलेटेड बीमारियां हो गई हैं इसलिए आपके बाल दुबले पतले कमज़ोर। अगर आप में मेल फीमेल आप कुछ भी हो और आपकी उम्र 45 के ऊपर है तो बाल आपके कमज़ोर हो जाएंगे। इतना क्लियर है, समझ में आया? ठीक है, अब करें क्या? तो हमें करना क्या है, बीमारी का कारण क्या है? वात। इस वात को कंट्रोल करना है। वायु बढ़ती क्यों है शरीर में? तो वायु बढ़ने के अलग-अलग कारण हो सकते हैं कि भाई बहुत ज़्यादा ठंडी चीज़ें खाना, बहुत ज़्यादा एसी में रहना, उस कारण से हो सकता है। पर मेन कारण जो वायु बढ़ने का है वो है रुक्षता। वायु के गुण क्या है? वायु के गुण मतलब वायु की प्रॉपर्टी क्या है? तो वायु रुक्ष है, ड्राई है। आप कपड़े कैसे सुखाते हो? तो आप बाहर कितनी भी बारिश हो रही हो, एक कपड़ा ले लो, आप डाल दो, पंखा चालू कर दो, क्या होगा? कपड़ा सूख जाएगा। कल ही ऐसा एक कमाल की चीज़ हुई, एक पेशेंट आई थी क्लिनिक में, उनको तकलीफ थी कि उनका पेशाब कंट्रोल नहीं होता था, पेशाब मतलब बार बार पूरे दिन लीकेज होते रहता था, शुगर भी था, और बोले बाल बहुत झड़ रहा है। तो मैंने उनको यही वाला एग्जाम्पल बोला कि ठीक है, आपके जो अगर आप कपड़ा आपको सुखाना है तो बारिश में कैसे सुखाओगे? कि आप कपड़ा रख दोगे, पंखा चालू करोगे और क्या होगा, ऐसे करके मैंने सवाल पूछा। तो वो सीधा ऐसे, हाँ क्या क्या? मैंने बोला कपड़ा अगर रख दिया और वो पंखा चालू कर दिया तो क्या होगा? तो उन्होंने ऐसे किया, नहीं नहीं नहीं, फिर से पूछिए, ये प्रॉब्लम है वात की। तो आप में से अगर कोई वात वाले ये वीडियो देख रहे होंगे तो हो सकता है या तो स्किप कर चुके होंगे या बहुत बार वो मतलब केवल आवाज़ सुन रहे पर उनका ब्रेन कहीं और पहुंचा होगा। अगर ऐसा कोई है तो कमेंट करके बताइए। ठीक, तो होता क्या है, वात के कारण ब्रेन आपका स्टेबल रहेगा नहीं, वायु बढ़ेगी, बाल रूखे सूखे हो जाएंगे। बाल का गुण है रुक्ष, सुखाना, ड्राई करना। ठीक है, इस ड्राइनेस का बेस्ट ट्रीटमेंट क्या है? तेल। इसलिए आप जितने भी ये हेयर ऑयल सुनते हैं ना, बालों के लिए ये तेल, बालों के लिए वो तेल, ये सीरम वो सीरम, वो किसके लिए फ़ायदेमंद है? वात प्रकृति के लिए फ़ायदेमंद है। ठीक है, वो भी नेचुरल ऑयल, ये नहीं कि नॉन स्टिकी जो ऑयल मिलते हैं उनसे कुछ नहीं होने वाला। आप जितना नॉन स्टिकी ऑयल लगाना है लगा लो, आपके बाल बचेंगे नहीं। तो बालों का सबसे मेन ट्रीटमेंट है ऑयलीनेस। तो आप लोगों को क्या करना चाहिए, अगर आपके dry hair है या आप वात प्रकृति के हो तो आपको डेली नित्य अभ्यंग करना चाहिए। और नित्य अभ्यंग मतलब पूरे शरीर पर तेल लगाना। उसके ऊपर मैंने वीडियो डाल के रखा है कि आप खुद से तेल मालिश कैसे कर सकते हो। और नित्य अभ्यंग में शिरः श्रवण पादेशु ऐसे करके शब्द आया कि सिर पे खास करके डेली तेल जरूर लगाओ और पैर के तलवे पे और कान में तेल जरूर लगाओ। पूरी बॉडी पे तेल तो लगाना ही है, पर ये तीन जगहों पे, कान पे, सिर पे और पैर के तलवे पे तेल जरूर लगाना है। तो नित्य तेल लगाना आपको चालू करना चाहिए। अब सवाल उठेगा कौन सा तेल? तो वात की जब भी हम बात करते हैं, कुछ दिनों पहले मैंने ओनियन, कांदा या प्याज जिसको कहते हैं उसके ऊपर मैंने वीडियो डाला था।
ये जो प्याज का जो तेल के बारे में इतनी ज़्यादा ये बात होती है ना, वो केवल और केवल जिनके dry hair हैं या जो वात प्रकृति के हैं उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा, बाकी प्रकृति के लिए नहीं। तो वात वाले हो तो या तो आप डेली तिल का तेल लगाओ, तिल के जो आप गुण पढ़ेंगे तो उसमें केश्य बोला है, मतलब बालों के लिए बहुत अच्छा है। प्लस तिल जो है वो बाय नेचर बालों को काला करने का काम करता है, चिकना है नेचर में, तो या तो तिल का तेल या फिर जो कांदे का तेल होता है वो लगा सकते हो। तिल के तेल के अंदर मेथी के कुछ 10 से 15 दाने डालकर गर्म करके उस तेल को जब ठंडा हो जाएगा तो वो लगाने के लिए काम कर सकते हो, क्योंकि मेथी वातनाशक है, तिल के साथ मिल गया तो और फ़ायदेमंद रहेगा। सेकंड आप कर सकते हो कि रसायन के तौर पे ऐसी चीज़ें जो वायु को कम करती है वो इंट्रोड्यूस कर सकते हो, जो बाल पे भी काम करती है और टॉनिक का भी काम करती है। जैसे कि नरसिंह रसायन, नरसिंह रसायन नाम का एक टॉनिक मिलता है, वो dry hair पे भी काम करेगा, बालों को भी ताकत देगा और शरीर के अंदर जो वायु बढ़ी है उसे कम करने का काम करेगा। तो एक चम्मच रोज नाश्ते से पहले या नाश्ता न करके केवल एक चम्मच नरसिंह रसायन खाना, ये आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। एक और चीज़ की जाती है, नस्य नाम की जो चिकित्सा होती है, नाक में जो औषधि डाली जाती है, तो नासा ही सिरसो द्वारम, दिमाग का जो द्वार है वो सिर है, और ऊर्ध्व जत्रु मतलब कॉलर बोन के ऊपर की आपकी जितनी भी बीमारियां आपको याद आती हैं उन सब की सब बीमारियों में नस्य कर्म एक कमाल का काम करता है। तो चाहे वो बालों की समस्या हो, dry hair हो, उन सारी प्रॉब्लम में भी नाक में अणु तेल नाम का जो तेल बनता है, अब अणु तेल जो तेल है कोई भी आयुर्वेदिक शॉप पे मिल जाएगा, छोटी सी बॉटल आती है। अणु तेल बनाने के लिए बकरी का दूध यूज़ होता है। जब अणु तेल बनाया जाता है उसके प्रिपरेशन में बकरी का दूध डाला जाता है। दस बार बकरी का दूध डालकर फिर अणु तेल का बाकी औषधियाँ वो सब डाल के प्रिपेयर करते हैं। तो बाय नेचर ही ये नरिशमेंट देने वाला तेल है। तो इस तेल को अगर आप दो दो ड्रॉप नाक में डालते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। जो आयुर्वेदिक पंचकर्म सेंटर होते हैं वहाँ पर जाकर शिरोबस्ती नाम का एक ट्रीटमेंट होता है, वो ट्रीटमेंट आप करा सकते हो। या बस्ती नाम की जो चिकित्सा है, मतलब जहाँ से पेट साफ होता है वहाँ से तेल और काढ़े लेकर ऐसी औषधियाँ जो कि बाल पे काम करती है और वायु को काम करती हैं, जैसे कि भृंगराज है, यष्टि मधु है, शतावरी है, इन सारी कॉम्बिनेशन की आप बस्ती लेकर भी अपने बालों को ठीक रखने का काम कर सकते हो। तो इतने सारे आप उपाय कर सकते हो। एक और अच्छा ट्रीटमेंट जो आयुर्वेदिक सेंटर में किया जाता है या जो घर पे भी कर सकते हैं, जो भी तेल होता है, तेल, ठीक है, सपोज़ कि आपने मेथी का तेल ले लिया या फिर तिल का तेल ले लिया, या अगर ठंडी ज़्यादा लगती है तो नारियल तेल अवॉइड करना, वरना नारियल का तेल भी चलेगा। आप उसके अंदर जो कॉटन होते हैं वो कॉटन को डुबाकर उन जगह पे मतलब आठ दस कॉटन सिर पे रखना और कुछ टाइम के लिए आधे एक घंटे तक रख के रहना, ताकि वहाँ का जो ऑयल है वो प्रॉपर एब्जॉर्ब होते रहे। ये आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए। बालों को खुले रखने की अगर आपकी आदत है तो उसे छोड़ना चाहिए। अगर आप बाइक, स्कूटी ये सब आप चलाते हो या एसी पंखे में बैठ रहे हो तो हमेशा सिर को ढक के रखने की प्रैक्टिस रखनी चाहिए, क्योंकि जितनी हवा आपके शरीर में लगेगी उतना ज़्यादा वायु बढ़ने का काम होगा, उतना ज़्यादा वायु बढ़ के आपके हेयर को ड्राई करने का वो काम करेगा। तो ऑयलिंग करना, खाने में तिल का तेल खाना या तिल के लड्डू खाना, ये एक बहुत कमाल की प्रैक्टिस हो सकती है। तो आप क्या कर सकते हैं, एक जो चूर्ण आता है, रसायन चूर्ण मिलता है, वो टॉनिक भी है, बाल पे भी काम करता है। तो रसायन चूर्ण आधा चम्मच लेके उसमें दो चम्मच तिल का तेल मिलाकर खा सकते हो, या रसायन चूर्ण आपने जितना लिया है उतना ही काला तिल मिलाकर चबा चबा के चबा चबा के या थोड़ा घी मिलाकर अगर आप इसे खाते हो, या अपने खाने में काले तिल का लड्डू गुड़ के साथ अगर आप डेली एक खाना चालू करते हो, तो ये सारी चीज़ें आपके शरीर में वायु को कम करेगी। जितना वायु कम होगा उतना आपके बालों की ड्राइनेस, बालों का झड़ना, रूखा सूखापन, बेजान बाल जिसको बोलते हैं, वैसी सारी समस्याएं कम होने में आपको मदद मिलेगी। और घरेलू चीज़ों के साथ अगर जो पंचकर्म में या आयुर्वेद की जो औषधियाँ हैं उन्हें इंट्रोड्यूस करते हो तो उसके रिजल्ट्स और भी कई गुना ज़्यादा फास्ट देखने मिलेंगे। ये एडवाइस खास करके उनके लिए फ़ायदेमंद रहेगी जिनको हिस्टेरेक्टॉमी, गर्भाशय ऑपरेशन करके निकाल दिया गया है, या 45 के बाद मासिक धर्म बंद हुआ है और बाल ड्राई होने लगे, झड़ने लगे, तो नित्य तेल मालिश करना, नाक में औषधि डालना, पैर के तलवे पे तेल की मालिश करना, खाने में चिकनी चीज़ें खाना, ऐसे सारे प्रयोग आपके लिए फ़ायदेमंद रहेंगे। और एज अ टॉनिक के तौर पे नरसिंह रसायन या काला तिल और रसायन चूर्ण, ये वाला कॉम्बिनेशन यूज़ कर सकते हैं। ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस तरह किस और टॉपिक पे आप वीडियोस देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।